Operating system के इस लेक्चर में हम समझ रहे होंगे desktop क्या होता है, आइकन क्या होता है, डिफरेंट टाइप के icons होते हैं वो समझ रहे होंगे, Taskbar क्या होता है, System Tray और नोटिफिकेशन बार क्या होता है और इनेबल कैसे किया जाता है, डिसेबल कैसे किया जाता है system icons को। और लास्ट टाइम हमने Operating System पढ़ा था, ढेर सारे टाइप के Operating Systems होते हैं, तो उन सभी Operating System के इनसाइड आपको desktop ही मिल जाता, तो हम समझ रहे होंगे desktop होता क्या है और इसके कितने पार्ट्स हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक के साथ कि desktop होता क्या है। जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारे सामने फर्स्ट स्क्रीन आ जाती है। फर्स्ट स्क्रीन जैसे कंप्यूटर ऑन हो जाता है तो आपको यहाँ पे एक खूबसूरत सा background मिल जाता है। यहाँ पे इस साइड पे कुछ icons होते हैं, नीचे यहाँ पे Taskbar होता है और इसके इनसाइड कुछ इन्फॉर्मेशन चीज़ें आपको मिल रहा होता है। तो ये टोटल desktop कहलाता है। और डेफिनेशन में भी हमें सेम बताया जा रहा है कि जब हम कंप्यूटर को करते हैं स्टार्ट, स्टार्ट करने के बाद हमें एक स्क्रीन दिखती है, फर्स्ट स्क्रीन, जो कि आगे आपने कोई क्लिक वगैरह कुछ ना किया हो, फर्स्ट स्क्रीन जब आपके सामने आ जाता है वही फर्स्ट स्क्रीन desktop होता है। और इसके नाम को अगर हम दो टुकड़ों में डिवाइड कर ले, जैसे डेस्क, डेस्क मतलब टेबल, एक टेबल होता है, और इसके बाद टॉप, टॉप मतलब ऊपर वाला हिस्सा, ये टेबल का ऊपर वाला हिस्सा, तो desktop मतलब टेबल का ऊपर वाला हिस्सा। इसी तरह desktop कंप्यूटर का जो फ्रंट स्क्रीन है, जो फर्स्ट स्क्रीन है, उसे हम यहाँ पे desktop ही कहते हैं। अब desktop को हम यहाँ पे अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे कुछ पिक्चर्स आपको दिखते हैं, background में पिक्चर दिखते हैं, नीचे जो ऑप्शंस होते हैं इनको हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर रहे होते हैं तो समझते हैं desktop के कितने पार्ट्स होते हैं। तो सबसे पहला पार्ट background आ जाता है। Background क्या होता है, अब जब कंप्यूटर स्टार्ट हुआ मेरा तो मुझे यहाँ पे ये स्क्रीन दिखी। अब इस स्क्रीन के इनसाइड मुझे यहाँ पे एक इमेज दिख रहा है, ये वाला जो इमेज मैंने लोगो जो लगाई है, इस लोगो को मैं यहाँ पे सिंपल कह सकता हूँ कि ये मेरे desktop का background है, ये desktop का बीजी background है, या तो हम कह सकते हैं ये wallpaper है, हम इसे wallpaper या तो फिर background कह सकते हैं। पार्ट में नेक्स्ट यहाँ पे चीज़ आ जाती है आइकन। आइकन क्या होते हैं, अब desktop के ऊपर आपको यहाँ पे इस साइड पे छोटे छोटे इमेजेस दिख रहे होंगे, इन छोटे छोटे इमेजेस को हम icons कहते हैं और इसके दो टाइप्स होते हैं, हम कुछ देर में समझ रहे होंगे। सिंपल यहाँ पे जो छोटे इमेजेस background के ऊपर या desktop के ऊपर आपको दिख रहे होते हैं उन्हें हम icons कहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे Start Menu, Start Button या window button, ये क्या होता है। तो यहाँ पे वापस स्क्रीन के ऊपर मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे नीचे एक बटन आपको दिख रही होगी, ये छोटा सा बटन नीचे, ये छोटा सा बटन, इसी बटन को हम स्टार्ट या तो फिर Start Button, Start Menu भी लोग इसे कहते हैं, Start Menu, Start Button, या तो फिर हम इसे window button भी कहते हैं। कीबोर्ड के ऊपर भी एक की इसके लिए मौजूद रहती है या दो कीज इसके लिए मौजूद रहती है। लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो सिंगल की आपको मिल रही होती है, अगर आप कीबोर्ड यूज़ करते हो तो डबल की। तो यही आपके पास विंडो की, Start Menu या Start Button कहलाता है, या तो हम इसे window button भी कह रहे होते हैं। अब नेक्स्ट आपको Taskbar मिलता है और Taskbar क्या होता है, तो इसके नाम को हम यहाँ पे दो हिस्सों में अगर डिवाइड करते तो सबसे पहले आ जाता है टास्क और इसके बाद आ जाता है यहाँ पे बार। बार मीन्स वो जगह जहाँ पे आपका कलेक्शन होता है। किस चीज़ का कलेक्शन? टास्क का कलेक्शन। तो आप एक सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो, फिर दूसरे सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो, फिर तीसरे सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो, इसी तरह मल्टीपल सॉफ्टवेयर है। तो ये आपको कौन बताता है कि आपके कितने सॉफ्टवेयर ओपन है? Taskbar बताता है। तो ये समझ ले जहाँ पे आप काम करते हो, जहाँ पे आपके टास्क मैनेज हो रहे होते हैं और जहाँ पे आपके सारे टास्क या सॉफ्टवेयर या विंडोज़ पड़े रहते हैं, उस जगह को हम Taskbar कहते हैं। तो यहाँ पे नीचे मैंने Taskbar को हाइड किया है। कैसे हाइड किया जाता है हम आगे सीख रहे होंगे। तो ये नीचे वाला जो एरिया है, ये टोटल एरिया यहाँ तक के, ये टोटल एरिया यहाँ से स्टार्ट हो जाता है और फिर यहाँ तक आ जाता है ये टोटल एरिया, इसे हम Taskbar ही कह रहे होते हैं। तो ये होगा आपका Taskbar, हम इसे Taskbar कह रहे होते हैं। अब इसके इनसाइड कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं, आप इसे पिन कर सकते हो, unpin कर सकते हो। राइट क्लिक कर लो, आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे, unpin फ्रॉम Taskbar. या तो किसी सॉफ्टवेयर पे जब आप राइट क्लिक करते हो तो यहाँ पे भी आपके सामने ऑप्शन आ रहा होता है कि इस सॉफ्टवेयर को क्या आप पिन करना चाहते हो Taskbar में। तो पिन अगर आपको यहाँ पे सामने नहीं मिल रहा, जैसे मुझे यहाँ पे ऑप्शन सामने नहीं मिल रहा, तो हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और नेक्स्ट मैं विंडो 11 यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए ऑप्शन सामने नहीं है। पर हाँ, यहाँ पे मैं शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक कर सकता हूँ। शो मोर ऑप्शंस पे जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे सामने ढेर सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अब इसमें एक ऑप्शन होगा कि ये जो आपके पास फाइल है इसे आप पिन कर सकते हो। कहाँ पे पिन कर सकते हो? Taskbar के ऊपर। तो पिन टू Taskbar, तो जैसे मैं यहाँ पे इस पे राइट क्लिक करूंगा, राइट क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं क्लिक करके चूज कर रहा हूँ पिन टू Taskbar. तो सिंपल ये जो सॉफ्टवेयर होगा यहाँ पे गौर कर ले Taskbar में, ये यहाँ पे पिन हो चुका है। अब unpin करना है तो राइट क्लिक कर लो, unpin पे क्लिक कर लो, ये Taskbar से unpin वापस हो जाएगा। तो आप इस तरह चीज़ों को पिन unpin कर सकते हो। जो चीज़ें आप बार बार यूज़ करते हो, आप चाहते हो मुझे सर्च ना करना पड़े, तो इन चीज़ों को सिंपल Taskbar के ऊपर पिन कर लो, सिंगल क्लिक से आप उन्हें ओपन कर सकते हो। unpin करने के लिए वापस इस पर राइट क्लिक करोगे, राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से इन्हें unpin कर सकते हो। और नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पे हमें मिल रहा है System Tray. System Tray या तो Notification Area या तो इसे कहा जाता है नोटिफिकेशन बार। अब System Tray, Notification Area या तो नोटिफिकेशन बार कौन सा एरिया है देखते हैं। अब वापस मैं आ चुका हूँ यहाँ पे Taskbar। आपको कि कुछ देर पहले तो आपने कहा Taskbar, हाँ बिल्कुल ये पूरा Taskbar होता है, इसके ऊपर आपके सारे टास्क रहते हैं। पर इस साइड पे देख लें, यहाँ पे ये साइड आपके पास रह जाता है, ये साइड आपका यहाँ पे System Tray या तो Notification Area या तो नोटिफिकेशन बार कहलाया जा सकता। तो इसके इनसाइड आपको नोटिफिकेशन मिलते हैं, जैसे कोई मैसेज आ जाती है किसी सॉफ्टवेयर की तरफ से आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है, या तो चार्ज ख़त्म हो रही है आपके लैपटॉप का, या तो आप वाईफाई वगैरह कनेक्ट करते हो, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, इसीलिए हम यहाँ पे इस जगह को नोटिफिकेशन बार भी कह सकते हैं। अब इसके इनसाइड यहाँ पे एक फीचर बताता चलूँ, अगर आप यहाँ पे लास्ट में बिल्कुल ये जो कर्सर है मेरा माउस का, ये जो कर्सर है यहाँ वहाँ जो मैं मूव कर रहा हूँ, इसी कर्सर को अगर आप यहाँ पे Taskbar के ऊपर बिल्कुल लास्ट में लेके जाते हो तो यहाँ पे लास्ट में एक बटन होती है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे इसे जूम करता हूँ। तो सिंपल हम इस एरिया पे यहाँ पे जूम कर रहे होंगे, तो मैं यहाँ पे Taskbar के इनसाइड।
बिल्कुल बॉटम में आ चुका हूँ। अब देख लो यहाँ पे पॉइंटर ये रहा। अब जैसे ही मैं पॉइंटर यहाँ पे लेके आऊँगा तो यहाँ पे देख लो एक छोटा सा सिंबल आ जाता है। अब इस सिंबल को हम कहते हैं Show Desktop. ये hidden feature होता है Show Desktop. इसके थ्रू आप आराम से यहाँ पे desktop को देख सकते हो। तो अगर आपका desktop के ऊपर बहुत सारे सॉफ्टवेयर आपने ओपन किए हैं, जैसे मान लें मैंने यहाँ से इसे ओपन कर लिया और इसके जस्ट बाद इसके इनसाइड आपने और भी सॉफ्टवेयर ओपन कर लिए, मल्टीपल स्क्रीन आपके सामने आ गए, तो आप चाहते हो मुझे एकदम से यहाँ से आप मिनिमाइज करते हो, और अगर आप चाह रहे हैं मुझे एकदम से desktop के ऊपर जंप करना है, एक एक को मिनिमाइज करके desktop के ऊपर जाऊँगा तो टाइम लगेगा, सबको एक साथ मिनिमाइज करना है। तो आप सिंपल यहाँ पे कर्सर लेके जाए, बिल्कुल लास्ट में देख लो ऑप्शन का नाम भी आपके सामने आ जाता है और ऑप्शन का नाम यहाँ पे होता है Show Desktop. तो आप सिंपल यहाँ पे क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद देख लो वो जो विंडोज़ होंगे, अगर एक होगा, दो होगा, तीन होंगे, जितने भी विंडोज़ होंगे वो सारे यहाँ पे मिनिमाइज हो जाते हैं। वापस क्लिक करने पे ये मैक्सिमाइज हो जाते हैं और आपके सामने ये आ जाएंगे। फिलहाल मैं इसे यहाँ पे क्लोज कर लेता हूँ। समझ आ चुका होगा ये लास्ट वाला एरिया क्या कहलाया जाता, System Tray कहलाया जाता या तो नोटिफिकेशन बार इसे हम कहते हैं। और ये एरिया क्या होगा, ये होगा Taskbar. ये एरिया क्या होगा, ये होगा icons का एरिया, या तो फिर आप इन्हें सिंपल icons भी कह सकते हैं, जहाँ पे लोगो लगी है, जहाँ पे इमेज आप लगाते हो उस जगह को wallpaper या तो background कहोगे। और यहाँ पे ये होता है window button जो कि Taskbar के इनसाइड स्टार्ट में आ जाता, तो इसे हम कह रहे होंगे window button, Start Menu या तो Start Button. तो समझ आ चुका होगा ये डिफरेंट टाइप के पार्ट्स होते हैं यहाँ पे Taskbar का। एक और चीज़ यहाँ पे मैं लिखता चलूँ सिक्स नंबर पे कि desktop का एक और पार्ट भी होता है जिसे हम कहेंगे charm. अब charm क्या होता है, तो अगर आप ओल्ड वर्जन के विंडो जैसे विंडो एट आप यूज़ करते हो, विंडो एट या विंडो एट पॉइंट वन आप यूज़ करते हो, तो ये जो विंडो होंगे इसके इनसाइड एक फीचर या कुछ फीचर्स आपको इस साइड पे मिलते हैं। किस साइड पे, जब आप ये कर्सर यहाँ पे विंडो एट और एट पॉइंट वन के इनसाइड इस तरह टॉप की तरफ लेके जाओगे या इस साइड की तरफ लेके जाओगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपके सामने आ जाते हैं। जो ऑप्शंस होंगे उन ऑप्शंस को एक विंडो में रखा गया और उसी विंडो को या वो जो एरिया होता है उस एरिया को हम यहाँ पे सिंपल charm कह सकते हैं। तो अगर कोई इंसान एट पॉइंट वन या तो विंडो एट यूज़ कर रहा है तो उसके विंडो के इनसाइड उसके कंप्यूटर के इनसाइड कर्सर आप इस साइड की तरफ लेके जाए desktop के ऊपर तो आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। तो समझ ले वो ऑप्शंस क्या होते हैं, charm. हाँ, सिर्फ विंडो एट और एट पॉइंट वन के इनसाइड होता है, ये इसी विंडो का और इन्हीं विंडो का फीचर होता है, बाकी विंडो के इनसाइड आपको ये नहीं मिलता। आइकन समझते हैं, icons क्या होते हैं, तो desktop के ऊपर जो छोटे छोटे इमेजेस आपको दिख रहे होते हैं इन्हें हम क्या कहते हैं, icons कहते हैं। अच्छा, और icons को हम यहाँ पे wallpaper के ऊपर रख रहे होते हैं या तो desktop के ऊपर रख रहे होते हैं। तो जो desktop होता है उसके इनसाइड ही कुछ लोग आइकन यहाँ पे रखते हैं, कुछ लोग आइकन यहाँ पे रखते हैं, कुछ लोग यहाँ पे रखते हैं। तो आइकन कहीं पे भी रखा जा सकता है, पर यूँ समझ ले अगर desktop के ऊपर आपके सामने छोटा सा इमेज उस पर क्लिक करने से कोई चीज़ ओपन हो जाती है तो आप सिंपल उसे नाम दे दो आइकन का कि आइकन होते हैं। तो दो टाइप्स के icons होते हैं, icons को हम दो टाइप्स में डिवाइड कर रहे होते हैं। सबसे पहला सिस्टम आइकन और application icon. लास्ट लेक्चर अगर आपने एफ आई टी का देखा तो हमने वहाँ पे पढ़ा सॉफ्टवेयर और टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, इसी तरह system icons और application icons होते हैं। अब दोनों में फ़र्क क्या है, तो यहाँ पे फ़र्क समझते हैं, difference between system icons and application icons. तो वो आइकन जो कंप्यूटर के इनसाइड।
ऑलरेडी मौजूद हो, ऑलरेडी मतलब कि आप उसे इंस्टॉल नहीं करते और उनका सेटिंग्स भी होता है। तो जो आइकन जो कंप्यूटर के इनसाइड ऑलरेडी मौजूद हो और उनका सेटिंग्स भी मौजूद है और आप उन्हें इंस्टॉल नहीं करते, उन टाइप के icons को हम कौन से icons कह रहे होते हैं, system icons कह रहे होते हैं। तो यूँ समझ ले जो icons Operating System के साथ इंस्टॉल होते हैं, जैसे कि आपने मोबाइल लिया, आपने कोई भी सॉफ्टवेयर अब तक डाउनलोड नहीं किया पर वहाँ पे कुछ icons आपको पहले से मिल जाते हैं, जैसे कि गैलरी का होता है, सेटिंग्स का होता है वगैरह। तो उन icons को हम सिंपल कह रहे होते हैं कि ये system icons है, इन्हें हम डिलीट वगैरह नहीं कर सकते। तो कंप्यूटर के इनसाइड जो system icons है वो सिर्फ ये पांच होंगे। एक होगा माई कंप्यूटर, दूसरा होगा नेटवर्क, तीसरा होगा रिसाइकल बिन, फोर्थ वन होगा कंट्रोल पैनल और फिफ्थ वन होगा यूजर फाइल। ये पांच किस्म के जो icons होंगे, इन पांच किस्म के icons को हम system icons कहते हैं और इनका सेटिंग्स होते हैं, इनको आप डिलीट भी नहीं कर सकते। इनके अलावा जितने भी icons रह जाते हैं, जो icons आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होते हैं, उन icons को हम सिंपल यहाँ पे application icons कहते हैं। तो एक दफ़ा इसका डेफिनेशन भी पढ़ लेते हैं। वो आइकन जो इंस्टॉल्ड होता है बाय यूजर, तो जो यूजर इंस्टॉल करता है उन icons को हम यहाँ पे application icons कह रहे होते हैं। तो वो आइकन जो कि ऑलरेडी कंप्यूटर के इनसाइड नहीं होता पर यूजर इंस्टॉल कर लेता है, फिर उसके बाद वो icons आ जाते हैं desktop के ऊपर या तो कंप्यूटर के इनसाइड, उन icons को हम system icons कहते हैं। उनमें से कुछ लिखे करोड़ों सॉफ्टवेयर होते हैं, करोड़ों एप्लीकेशंस है और जाहिर बात है आप तो सभी को यूज़ नहीं करोगे, पर उनमें से आपके चॉइस के अकॉर्डिंग जो भी सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करते हो, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करते हो, तो उनका एक आइकन आपको मिलेगा। उस आइकन को हम यहाँ पे एप्लीकेशन आइकन कह सकते हैं। जैसे मुझे अगर नीड है एम एस वर्ड की तो मैं एम एस वर्ड इंस्टॉल कर लूँगा, मुझे एम एस वर्ड का आइकन मिल जाएगा। ये सिंपल आइकन application आइकन होगा। एम एस एक्सेल होगा, पावर पॉइंट होगा, गेम होगा। इसी तरह जितने भी सॉफ्टवेयर मैं इंस्टॉल करूँगा, चाहे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करूँगा, चाहे मैं यहाँ पे गूगल क्रोम से इंस्टॉल करूँगा, तो ब्राउजर से इंस्टॉल करूँगा, तो उन icons को मैं यहाँ पे टाइटल दे सकता हूँ कि ये application आइकन है। तो समझ आ चुका होगा यहाँ पे system icons कौन से होते हैं, application icons कौन से होते हैं और दोनों में फ़र्क क्या है। आप यहाँ पे ये पांच नाम याद रख लो, ये पांच नाम, जिसमें एक था माई कंप्यूटर, दूसरा था नेटवर्क, तीसरा था रिसाइकल बिन, फोर्थ था कंट्रोल पैनल और लास्ट वन यूजर फाइल। इनके अलावा जो भी आइकन आपके सामने आ जाता है आप उन्हें application आइकन कह सकते हो। अब desktop कब कंप्लीट हो जाता है? जब desktop के ऊपर ये सारी चीज़ें जो इस वक्त आपको दिख रहे हैं वो आ जाते हैं। अगर मैं सिंपल पिक्चर ओपन कर लूँ तो पिक्चर को हम यहाँ पे desktop नहीं कह सकते। हाँ, desktop के ऊपर background होता है, कुछ लोग यहाँ पे अपना इमेज लगा रहे होते हैं, कुछ लोग लोगो या हवा का इमेज लगा रहे होते हैं, तो हम सिंपल कह सकते हैं ये desktop का wallpaper है या background है। तो desktop के ऊपर icons भी होते हैं, तो ये होंगे icons। Desktop के ऊपर यहाँ पे Start Menu होता है, Start Button होता है, window button होता है वगैरह। और यहाँ पे desktop के ऊपर बाकी icons भी होते हैं या आपके टास्क होते हैं जो आप रन करते हो, जो सॉफ्टवेयर रन करते हो। इसके अलावा यहाँ पे लास्ट में ये system tray था और system tray के इनसाइड लास्ट में यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है जिसके थ्रू आप यहाँ पे desktop के ऊपर डायरेक्टली जंप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो icons होंगे इन्हें दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता। अच्छा, वो दो कैटेगरीज कौन से थे? एक था एप्लीकेशन आइकन या ऐप आइकन और दूसरा होगा system आइकन, और जो Operating System के साथ इंस्टॉल होते हैं। अब system icons में यहाँ पे मेरे पास इस वक्त दो ही आइकन मौजूद हैं, एक होगा रिसाइकल बिन और दूसरा होगा दिस पीसी।
ये दोनों system icons है। तो आपको गया दिस पीसी कौन सा आइकन है, वही my computer, computer, this PC, my PC, ये सारी चीज़ें यहाँ पे यही सिंगल आइकन ही होता है। पर विंडो के ऊपर डिपेंड करता है, डिफरेंट टाइप के विंडोज़ होते हैं तो उसके अकॉर्डिंग ये नाम चेंज हो रहा होता है। बाकी ये दोनों icons यहाँ पे system icons होंगे। इनके अलावा बाकी तीन icons तो उनको आप इनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो। याद रख लो, अगर मैं यहाँ से आइकन इस तरह डिलीट कर लूँ, ये आइकन मैंने यहाँ पे डिलीट कर लिया तो आपको ये डिलीट हो गया, फिर तो वो डिलीट नहीं हुआ है, सिर्फ वो यहाँ पे डिसेबल हो गया। इनेबल कैसे करते हैं, राइट क्लिक कर लो और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा होगा पर्सनलाइज नाम का, और इसके इनसाइड आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल रहा होगा जिसका नाम क्या होगा, थीम। आप थीम पे क्लिक कर ले। थीम पे जैसे ही क्लिक कर लिया, यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिल रहा होगा जिसका नाम होगा desktop आइकन सेटिंग्स। आप इस पे क्लिक कर ले। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो देख लो यहाँ पे आपके सामने पांच किस्म के icons आ जाएंगे। अब मैंने यहाँ पे स्टेप्स ज़्यादा लिए हैं क्योंकि मैं विंडो 11 यूज़ कर रहा हूँ, तो आपके सामने स्टेप्स कम होंगे। अगर ओल्ड वर्जन के आप विंडो यूज़ करते हो तो आप सिंपल इस ऑप्शन को ढूंढ लिया करो, राइट क्लिक के इनसाइड पर्सनलाइज और पर्सनलाइज के इनसाइड आप desktop आइकन सेटिंग्स को सिर्फ ढूंढ लो, उसके इनसाइड आपको ये सारे ऑप्शन मिल रहे होंगे। तो इसके इनसाइड देख लो ये पांच icons होते हैं। पहला आइकन यहाँ पे कौन सा है, Computer, दूसरा आइकन होगा यूज़र फाइल्स, तीसरा आइकन होगा तीसरा आइकन होगा नेटवर्क, फोर्थ आइकन होगा कंट्रोल पैनल और फिफ्थ आइकन होगा रिसाइकल बिन। इस वक्त मुझे यहाँ पे रिसाइकल बिन दिख रहा है। तो आप कहोगे कि Computer तो डिलीट हुआ, हाँ डिलीट हुआ, पर हम यहाँ से इनेबल कर सकते हैं वापस। मैं चेक लगा के अप्लाई पे क्लिक करूँगा, आइकन वापस आ जाएगा। बाकी के भी मैं यहाँ पे चेक लगा के अगर अप्लाई पे क्लिक कर लूँगा तो देख लो बाकी icons भी मेरे यहाँ पे दिखने लगे। तो ये जो पांच किस्म के icons टॉप पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये icons होंगे system icon. बाकी इनके अलावा यहाँ पे जो icons होंगे ये desktop के ऊपर पहले से नहीं होते। सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल कर लिया, ये आइकन आ गए, फोल्डर मैंने क्रिएट कर लिया तो ये आइकन आ गए, तो ये होते हैं application icon. हाँ, इनका बैकअप नहीं होता। अगर आपने इसे डिलीट कर लिया, रिसाइकल बिन के इनसाइड जाके आप उसे बिल्कुल ख़त्म कर लेते हो या तो रिसाइकल बिन को भी यहाँ से एम्प्टी कर लेते हो, तो इनका कोई बैकअप नहीं होता, ये बिल्कुल परमानेंट डिलीट हो जाते हैं। ये मत समझना कि इनके लिए भी आपको इस टाइप के सेटिंग्स मिल रहे होते हैं, नहीं, ये सेटिंग्स सिर्फ इन पांच icons के होते हैं जो मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ। इनके अलावा बाकी जो भी आइकन आप डिलीट कर रहे हो वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। हाँ, कब परमानेंट डिलीट हो जाएगा? जब आप रिसाइकल बिन को एम्प्टी करते हो, खाली करते हो। तो समझ आ चुका होगा यहाँ पे आइकन कैसे इनेबल करते हैं, डिसेबल करते हैं, system icons, application icons और इवन desktop के पार्ट्स। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ रहे होंगे राइट क्लिक, और राइट क्लिक के इनसाइड आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिलते हैं। इन्हें हम इन्हें हम स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लोर कर रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।